ओम नमस्षिवाए साथियों आज दर्शन करते हैं मंदाकिनी नदी के किनारे हिमाले की पहाड़ी श्रिंकलाओं पर उत्राखंड के रुद्र प्र्याग जिले में स्थित केदारनाद धाम के यह चार छोटे धामों में से एक है यह छोटे धाम हैं गंगोत्री, जमनोत्री, बद्रिनाद जी और केदानाद जी पंच केदारों में से एक है पंच केदार हैं तुंगनाथ, रुद्रनाथ, मद्यमहेश्वर और कलपेश्वर बारा जोतिर लिंगों में से एक है जो सबसे ज़्यादा उंचाई पर है मंदिर समुद्र तल से 3583 मीटर की उंचाई पर है केदार नाज जी केदार खंड भी कहलाते हैं मंदिर ठंडे जलवायू के कारण आमतोर से अक्षय तृतिया से कार्तिक पूर्णिमा में आमशर धालूओं के लिए खुला जाता है सर्दियों में छे महिने भगवान केदार नाज जी का विग्र है भव्य उत्सव के साथ डोली में पूजन के लिए उखी मटके उंका रेश्वर मंदिर में ले जाये जाता है मंदिर के मुख्य पुजारी करनाटक के वीर शेव संप्रदाय के होते हैं और सर्दियों में बावा केदार के विग्रह को डोली में बिठा कर वे ही उंका रेश्वर मंदिर ले जाते हैं साथ में गड़वाल बैंड्स की मधुर धुन होती है और फिर छे महिने बाद उत्सव के साथ भगवान की डोली केदार खंड में वापिस आती है अब कुछ शर्ण इंडियन आर्मी बैंड अफ गड़वार राइफल्स की दुन सुने इदारनार मंदिर भारी ग्रे पत्तरों की इंटर लॉकिंग से बना है मंदिर पहाडी शेली में एक चबूतरे पर बना है मंदिर के गर्व ग्रेह में स्वेंभू शिवलिंग है एक छोटा सा अस्तंब वाला कमरा है जो स्वर्ण पत्रों से सजा है साथ में मा पार्वती है और दीपक जलता है साथ के मंडप में पांच पांडवों की और द्रौपधी जी की मूर्तिया है श्री कृष्ण और वीर्भद्र भी दिवार पर उकेरे गए है बाहर नंदी जी बैठे है मंदिर के बाहर परिक्रमा मार्ग है मंदिर का निर्मान पांडवों द्वारा बताया जाता है यहां द्वापर युग में पांडवों ने शिवजी को प्रसंद करने के लिए तपस्या की महा भारत युद्ध में अपने भाईयों की हत्या के पाप से पांडवों मुक्त होना चाते थे भगवान शिव इसी कारण उनसे मिलना नहीं चाते थे और गुप्त काशी में वे नंदी के रूप में विचर रहे थे पांडव भीम ने भगवान शिव को पहचान लिया लेकिन वे भूमी में लुप्त हो गए और फिर प्राचीन कथाओं के नंसार उनकी पीठ केदानाथ में हाथ तुंगनाथ में मूर उद्रनाथ में नाभी भाग मद्य मवेश्वर में और बाल कलपेश्वर में दिखे इन पांचों स्थानों में पांडवों ने शिव मंदिर बनवाए जो पंच केदार कहलाए पंच केदारों के दरशन के बाद बद्रिनाथ जी जाना आवश्यक बताया जाता है पांड़ों ने किदार नार जी में तपस्या की यग्य किया और फिर स्वर्गा रोहनी का रास्ता लिया किदार नार जी के आसपस पांड़ों के कई चिन्न मिलते हैं राजा पांडू के नाम से पांडू केश्वर है यहां स्थानिय लोग पांड़ो लीला करते हैं केदार नाज जी से जुड़ी दूसरी कथा शिव पुराण में है शिव पुराण भगवान शिव का वांग मैं रूप है इसमें लिखा है भगवान विश्णु ने नर नारायन अवतार में बद्रीवन में पार्थिव शिवलिंग बना कर शिव पूजन किया उनकी पूजा से भगवान प्रसन हुए और प्रकट हुए और नर नारायन से वर्दान मांगने को कहा नर नारायन ने सर्वकल्यान के लिए भगवान शिव को यहां रहने को कहा और भगवान शिव यहीं जोतिरलिंग रूप में स्थापित हो गए केदार नाज जी के मंदिर तक पहुँचने के लिए गौरी कुंड से ट्रेकिंग शुरू होती है ये 22 किलोमीटर की ट्रेकिंग है इस थान पे मापारवती जी ने शिव जी को वर रूप में पाने के लिए तपस्या की थी यहां गर्म पानी के स्प्रिंग से बना जलकुंड है जिसमें इस्नान करके भक्त केदार नाजी की और प्रस्थान करते हैं पूरी ट्रेकिंग के मुख्य स्थान हैं जंगल चट्टी, भीम बली, राम बाड़ा, लिंचोली और रुद्र पॉइंट जो तीर थियात्री टेकिंग नहीं कर पाते, उनके लिए गौरी कुंड से ही पॉनी, खचर, पाल की आदी मिल जाते हैं जिसके उचिद्दाम सरकार ने लिखे होते हैं रुद्र प्रियाग से ही केदार नाज जी का रास्ता प्राकिर्टिक सुंदर्ता से भरा हुआ है साथ साथ गंगा जी चलती हैं रास्ते में बर्फीले जड़ने, बर्फीले पहाडियां चीड देवदार के व्रिक्ष, बुरांस के व्रिक्ष, रास्ते की सुंदर्ता बढ़ाते रहते हैं अब यात्रियों की सुविधा के लिए हेलिकॉप्टर की सुविधाएं भी हैं आठवी शताबदी में आधी शंकराचारे जी ने पद्रिनाजी और केदानाजी के मंदिरों का जीर्णो धार कराया कुछ विद्वान मानते हैं कि केदानाजी में ही आधी शंकराचारे जी ने महासमाधी ली थी और मंदिर के पीछे उनका समाधी स्थल भी है केदार नाजी के मंदिर के 600 मीटर की दूरी पर भेरवनाजी का मंदिर है जो सर्दियों में इस थान की रक्षा करता है जून 2013 की लेंड्सलेड और बाड में केदार नाजी में जान और माल का बहुत नुकसान हुआ था किन्तु एक शिला जो आज पूजी जाती है जिसे भीम शिला कहते हैं उसी बाड में आई और मंदिर के पीछे लगकर उसने बाड के वेग को रोग दिया और मंदिर को शती नहीं पहुँच पाई बाड का वेग दो हिस्सों में बढ़ गया केदार नाजी में मनाए जाने वाले त्योहार हैं हर्याली तीज, नाग पंचमी, रक्षा बंदन, समाधी पूजा, श्रावन में अनकूट मेला, श्रावनी पूर्णिमा और महाशिवरात्री ये त्योहार धूमधाम से मनाए जा भावी सरकारी योजनाओं में भविश्य में केदार नाजी मंदिर और शंकराचारे जी की समाधी स्थल के बीच शिव उद्ध्यान बनने का प्रावधान है जिसमें बेल पत्री और ब्रह्म कमल समेत अनेक पुश्प और औशधिये पौधे लगाए जाएंगे, रोपफे बनेगा और बारा जोति लिंगों के दर्शन होंगे, ये हमारे प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी का ड्रीम प्रोजेक्ट है। हमारा आचरण शुद्ध होना चाहिए और वातावरण भी शुद्ध बनाए रखना चाहिए। अगर हम ईश्वर का ध्यान करते चलें, तो यात्रा सुगम हो जाती है। ज्यादा भीड के दिनों में भी नहीं जाना चाहिए। वैसे सरकार ने अफ्तीर्थ यात्रियों की संख्यानी अंत्रित रखने के लिए। उत्राखंड के ओन्लाइन पॉर्टल में रेजिस्टेशन कराने का प्रभंद किया हुआ है। साथियों ऐसे दिव्य स्थानों की दिव्य जानकारी के लिए। प्लीज लाइक, शियर और सब्सक्राइब इस चैनल। ओम नमस्षिवाए।